मामूली से विवाद में इलाहाबाद में एक छात्र की पीट पीट कर कुछ लोग हत्या कर देते हैं और अभी भी जो मुख्य अभियुक्त है वो पकड़ा नहीं जा सका है। हालाँकि उसकी तलाश के लिए जगह जगह छापे पड़ रहे हैं, दबिश दी जा रही है। लेकिन जो इसका दुर्भाग्यपूर्ण पहलू है, और चूँकि मैं खुद इलाहाबाद का रहने वाला हूँ, इलाहाबाद विश्वविद्यालय का छात्र रहा हूँ, मुझे ऐसी ढेरों घटनाएँ याद आती हैं जहाँ इस तरह से दो छात्र समूहों में या छात्रों के बीच किसी मामूली सी बात कर ले, को लेकर झगड़ा होता था और स्थिति बहुत बिगड़ जाती थी। हालाँकि तब भी हालात कभी ये नहीं हुए कि लोग एक दूसरे को मारने पर आमादा हो जाएँ। ठीक है, झगड़ा होता था, मारपीट होती थी, कई बार लोगों को ज़्यादा झगड़ा हुआ तो हाथ पैर टूट जाता था, मार दिया। लेकिन अगर किसी का कहें कि कुछ ऐसा नुकसान हो रहा है जो जान किसी की जा सकती हो, कुछ इस तरह की स्थिति है, तो लोग खुद ही कितना भी झगड़ा हो रहा हो उसको बचाने के लिए आ जाते थे। लेकिन यहाँ जो विवाद हुआ है जो इलाहाबाद के कटरा इलाके में, और कटरा दरअसल इलाहाबाद विश्वविद्यालय आर्ट फैकल्टी और जो साइंस फैकल्टी है दोनों के बीच, यानी कई हॉस्टलों के बीच का वो मोहल्ला है जहाँ स्थानीय लोग रहते हैं और बड़ी बाजार है। और ये हम लोगों के समय में भी होता था कि कई बार छात्रावास के लड़कों और स्थानीय लड़कों का झगड़ा हो जाता था। लेकिन इस बार जो झगड़ा हुआ है वो झगड़ा ये कि किसी रेस्टोरेंट में सीढ़ी पर बैठे हुए वहाँ पैर लग गया और उसके बाद झगड़ा शुरू होता है। जो छात्र मरा है दिलीप सरोज, उसके भी दोस्त थे, उन लोगों में आपस में कुर्सियाँ चलती हैं। लेकिन जो सबसे खतरनाक बात रही कि उसके बाद वो जिन्होंने हत्या की वो पेशेवर अपराधी हैं। वो जो अब रिकॉर्ड जिस तरह के सामने आ रहे हैं कि वो पहले भी जो प्रदेश के कई कुछ एक जो चर्चित हत्याकांड रहे उसमें शामिल लोग थे। लेकिन ये एक पहलू हुआ इसका जो बहुत बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है और निश्चित तौर पर इसकी जिम्मेदारी प्रदेश सरकार की, जिला प्रशासन की, इन सब की है और उन हत्यारों को पकड़कर उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन जो ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है और ख़तरनाक है कि इलाहाबाद में अखबारों की आप हेडलाइन देखेंगे और वहाँ से निकलकर दिल्ली में, देश की राजधानी में भी टीवी चैनलों पर अखबारों की हेडलाइन देखेंगे, या जो तथाकथित बुद्धिजीवी लोग हैं, पत्रकार हैं, वो भी हेडलाइन जो लिख रहे हैं वो लिख रहे हैं कि दलित छात्र को मारा गया, जबकि इस घटना में दिलीप दलित था, इससे कोई वास्ता नहीं था। वहाँ अगर मैं भी होता तो मुझे भी उसी तरह से वो लोग पीट पीट कर मारते, या कोई भी और होता या किसी भी तरह का व्यक्ति होता, अगर इस तरह का झगड़ा होता तो वो पेशेवर अपराधी थे और वो यही करते। और यहीं पर जाकर मुझे लगता है कि आ, समाज के बुद्धिजीवी लोगों की, पत्रकारों की भूमिका वो थोड़ी सी उन्हें सोचनी चाहिए कि क्या वो सही कर रहे हैं। जो बार बार वो बात कहते हैं तो समाज में सबसे ज़्यादा फूट डालने, सबसे ज़्यादा विभाजन करने का काम खुद पत्रकार और बुद्धिजीवी ही कर रहे हैं।
और कमाल की बात यह है कि कुछ एक पुराने छात्र संघ अध्यक्ष रहे हैं, वामपंथी हैं, उन्होंने इसको बाकायदा मुद्दा बना दिया और अनुसूचित जाति जनजाति आयोग में उसको लेकर गए। निश्चित तौर पर अगर इस लिहाज से किसी के साथ कुछ गलत हो कि उसकी जाति दलित है या किसी एक खास वर्ग को टारगेट किया जा रहा है तो उन आयोगों में जाना चाहिए। लेकिन ये पूरी तरह से कानून व्यवस्था का मसला है। जो अपराधी हैं उनको पकड़ा जाना चाहिए, एक दो लोग पकड़े गए हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जानी चाहिए और इस तरह के मामलों के अपराधियों को जमानत न मिले इसकी चिंता सरकार को करनी चाहिए और सरकार के ऊपर दबाव बनाया जाना चाहिए। लेकिन जिस तरह से इसको दलित बनाम अन्य का तुरंत कह दिया जाता है, जिस तरह से एक डर का माहौल तैयार करने की कोशिश होती है, वो मुझे लगता है कि किसी भी समाज के लिए जहाँ पर लड़के पढ़ रहे हैं, नौजवान हैं, इस तरह का माहौल पैदा करना, इस तरह की राजनीति करना, ये नितांत दुर्भाग्यपूर्ण है, शर्मनाक है। और सबसे बड़ी बात कि ये वो लोग कर रहे हैं जो बार बार कहते हैं कि हम छात्र हितों के लिए, छात्र राजनीति के लिए लगातार लड़ाई लड़ रहे हैं, देख रहे हैं। सरकार इसकी जिम्मेदार होगी, प्रशासन इसका जिम्मेदार होगा, उस पर दबाव बनाने का काम छात्र संघ का, छात्र नेताओं का, पूर्व छात्र संघ अध्यक्षों का और राजनीतिक दलों का है, समाज के लोगों का है। लेकिन कृपा करके इसको दलित बनाम अन्य में मत बांटिए। इसका दलित होने से उस छात्र की मौत से कोई वास्ता नहीं है, उसका दलित होना इस हत्या की वजह नहीं बना है। ये एक विवाद में पेशेवर अपराधियों द्वारा की गई निर्मम हत्या है। इसको उसी तरह से बोला जाना चाहिए, बताया जाना चाहिए, निंदा की जानी चाहिए और सरकार पर, प्रशासन पर दबाव बनाना चाहिए।